नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के 10 लाख किसानों को सौगात, 25 लाख छात्रों को मिलेगी छात्रवृत्ति। आगामी 29 दिसंबर 2022 को Hemant सरकार अपना तीन साल पूरा कर रही है। इसके उपलक्ष्य में कई कार्यक्रम आयोजित होंगे। इसको लेकर बुधवार को अधिकारियों संग मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने समीक्षा बैठक की। इस दौरान अधिकारियों को कई आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए गए। इस मौके पर राज्य के 10 लाख किसानों को सूखा राहत की राशि डीबीटी के माध्यम से दी जाएगी। वहीं 25 लाख प्री मैट्रिक छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति एवं पाँच लाख साठ हज़ार बच्चियों को सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना के लाभ का तोहफा दिया जाएगा। इसी तरह से कुल 1200 करोड़ रुपए की राशि का वितरण होगा। बता दें, Jharkhand विधानसभा स्थित मुख्यमंत्री कक्ष में अधिकारियों संग समीक्षा बैठक करते हुए मुख्यमंत्री ने वर्तमान राज्य सरकार के तीन साल पूरा होने के उपलक्ष्य में आगामी उनतीस दिसंबर 2022 को आयोजित होने वाली कार्यक्रमों में विभिन्न योजनाओं के लाभुकों को डीबीटी के माध्यम से लाभ पहुंचाया जाना सुनिश्चित किया गया है। कोरोना को लेकर अलर्ट मोड में Jharkhand सरकार। चीन में बढ़ते कोरोना वायरस के मामले को लेकर देश समेत Jharkhand भी अलर्ट मोड में है। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि कोरोना वायरस को लेकर राज्य सरकार पूरी तरह से गंभीर है, हमें चिंता करने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा है कि चीन में कोरोना के मामले आ रहे हैं, इसलिए Jharkhand सरकार भी अलर्ट है। बता दें कि चीन में कोरोना के बढ़ते मामलों के लिए जिम्मेवार ओमिक्रोन सब वेरिएंट बी एफ सात के तीन मामले भारत में भी सामने आए। अब तक गुजरात में दो मामले और उड़ीसा में एक मामले सामने आया है। देश के इन राज्यों में कोरोना के इस वेरिएंट के मामले आते ही Jharkhand सरकार भी अलर्ट मोड आ गई है। Jharkhand में तीन महीने से पाँच लाख परिवारों को नहीं मिल रहा राशन। Jharkhand में पिछले तीन महीने से करीब पाँच लाख ग्रीन राशन कार्डधारियों को राशन नहीं मिल रहा है। लाभुक राशन लेने जन वितरण प्रणाली की दुकान पहुंच रहे हैं, पर उन्हें मायूस होकर लौटना पड़ रहा है। कहा जा रहा है कि राशन के लिए प्रखंड विकास पदाधिकारी के पास जाए। यह हल किसी एक जिला का नहीं बल्कि पूरे राज्य का है। बता दें, दिसंबर माह में चौबीस हज़ार आठ सौ अस्सी ग्रीन राशन कार्ड को प्राथमिकता घरेलू पीएचएच राशन कार्ड में शिफ्ट किया गया है, लेकिन अभी भी राज्य में चार लाख छियासठ हज़ार सात सौ अट्ठासी परिवार राशन से वंचित हैं। सूचना के मुताबिक एफसीआई ने Jharkhand सरकार को राशन देने में असमर्थता जाहिर करते हुए हाथ खड़े कर दिए हैं। एफसीआई ने Jharkhand सरकार को सितंबर माह में ही इससे अवगत करा दिया था। इधर विभाग में ग्रीन राशन कार्ड धारियों की राशन खरीद के लिए टेंडर जारी किया गया है। नौकरी के नाम पर ठगी करने का मास्टरमाइंड गिरफ्तार। Jharkhand के Ranchi शहर स्थित बरियातू थाना क्षेत्र से अपहृत रविशंकर प्रसाद उर्फ राहुल कुमार वर्मा ने रेलवे में नौकरी लगाने के नाम पर लाखों रुपए की ठगी की है। ग्रुप डी में नौकरी के लिए बांका के चार पाँच युवकों से ठगी की गई। जब किसी की नौकरी नहीं लगी तो पैसा लौटाने में भी रविशंकर आनाकानी कर रहा था।
इससे नाराज बांका के चक्काडीह निवासी रोहित सहित अन्य युवा चार दिन पूर्व Ranchi से उसे लेकर बांका आ गए। उसके बाद Ranchi में रविशंकर का अपहरण होने की सूचना पर बरियातू पुलिस अलर्ट हुई। बता दें, टावर लोकेशन बांका होने पर टाउन थाना अध्यक्ष शंभू यादव से संपर्क किया गया। राज्य के आंदोलनकारियों को स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा देने की मांग। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दौरान राज्य के आंदोलनकारियों के लिए मांग सदन में छाई रही। बुधवार को शीतकालीन सत्र के तीसरे दिन आजसू विधायक सुदेश महतो ने सदन में अलग राज्य के लिए आंदोलन करने वाले आंदोलनकारियों की सुविधा को काफ़ी कम बताते हुए उन्हें स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा देने की मांग की। सरकार की ओर से इस मांग पर दिए गए जवाब पर नाराजगी जताते हुए सुदेश महतो ने कहा है कि अन्य राज्यों की बात करना कहीं से भी उचित नहीं है। Jharkhand के आंदोलनकारियों को जिला दौरे के क्रम में सर्किट हाउस में एक कमरा तक नहीं मिल पाता है। ऐसे में उनके सम्मान का हनन सरकार के पदाधिकारी कर रहे हैं। Jharkhand के प्राइवेट सेक्टर में पचहत्तर प्रतिशत युवाओं की भागीदारी मामला। सदन में ध्यानाकर्षण के दौरान विधायक प्रदीप यादव ने प्राइवेट सेक्टर में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण का मामला जोर शोर से उठाया। उन्होंने कहा कि Jharkhand राज्य के निजी क्षेत्र में स्थानीय उम्मीदवारों का नियोजन अधिनियम 2021 और इसकी नियमावली 2022 अधिसूचित कर दी गई है। इसके बावजूद युवाओं का इसका लाभ नहीं मिल रहा है। नियमावली के तहत पोर्टल पर कंपनियों को निबंधन करना अनिवार्य है। साथ ही तीन माह के भीतर चालीस हजार से कम मानदेय वाले कर्मचारी की सूची का निबंधन भी करना जरूरी है, ताकि पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय नौजवानों की भागीदारी सुनिश्चित की जा सके। लेकिन बेहद दुर्भाग्य है कि इस दिशा में कोई ठोस काम नहीं हुआ है। Jharkhand कांग्रेस के सात नेताओं पर कार्रवाई। Jharkhand कांग्रेस में जिला अध्यक्षों और प्रदेश कमेटी के गठन के बाद से विरोध के तेज होते स्वर दबाने के लिए एक पखवाड़े में दूसरी बार Jharkhand प्रदेश अनुशासन समिति की बैठक हुई। पार्टी के अंदर बढ़ते अनुशासनहीनता को रोकने के लिए पार्टी लाइन से अलग जाकर मीडिया में बयानबाजी करने और अलग बैठक करने वाले सात प्रदेश स्तरीय पदाधिकारियों को शो काज जारी किया गया है। उनसे पूछा गया है कि क्यों नहीं उनके खिलाफ पार्टी अनुशासनहीनता की कार्रवाई करे। जवाब देने के लिए चौदह दिन का समय भी दिया गया है। Jharkhand में 100 यूनिट मुफ्त बिजली के लिए सत्ताईस करोड़ होंगे खर्च। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र के तीसरे दिन पचासी सौ तैंतीस करोड़ रुपए के द्वितीय अनुपूरक बजट ध्वनि मत से पारित हो गया। जब वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव वाद विवाद पर सरकार की ओर से जवाब देने के लिए खड़े हुए तो मुख्य विपक्षी दल भाजपा के विधायकों ने सदन के वॉक आउट कर दिया। वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा है कि सरकार अपने वित्तीय प्रबंधन से अतिरिक्त राशि की व्यवस्था करेगी, इसका राजकोष पर कोई प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ेगा। वहीं वित्त मंत्री ने अनुपूरक बजट लाने की वजह भी बताई। वित्त मंत्री ने कहा है कि सरकार ने गरीबों को 100 यूनिट मुफ्त बिजली देने का वादा किया है। इसके लिए सत्ताईस सौ सैंतीस करोड़ रुपए का उपबंध किया गया है। इसके अलावा सावित्रीबाई फुले किशोरी योजना, आंगनबाड़ी सेविका के मानदेय में हुई इजाफे, बिजली आपूर्ति के बकाया भुगतान के लिए राशि की जरूरत है।
नौजवानों के साथ मिलकर निकालेंगे नियोजन का रास्ता, मुख्यमंत्री। Jharkhand हाई कोर्ट से नियोजन नीति 2021 रद्द होने के बाद राज्य के युवाओं में आक्रोश है। इसका असर सदन के भीतर और बाहर भी दिखा। आलम यह था कि बड़ी संख्या में छात्र सदन घेरने के लिए Ranchi के जगन्नाथ मंदिर के आसपास पहुँच गए थे। सदन में इस मसले पर विपक्ष के हमलावर होने पर विधायक प्रदीप यादव और विनोद कुमार सिंह ने राज्य में फैले भ्रम पर विराम लगाने के लिए cm Hemant सोरेन से पक्ष रखने की गुजारिश की। इस पर मुख्यमंत्री ने सदन के जरिए युवाओं को भरोसा दिलाया है कि इस विकट घड़ी में सरकार उनके साथ खड़ी है। उन्होंने कहा है कि नौजवान जो चाहेंगे उसी निर्णय के साथ रास्ता निकालेंगे। सीएम ने कहा है कि सरकार की कोशिश थी कि कम से कम थर्ड और फोर्थ ग्रेड की सौ फीसदी नौकरियाँ यहाँ के आदिवासी और मूलवासी को मिले। Jharkhand में शराब बिक्री और पारा शिक्षक नियुक्ति के लिए नई तैयारी। राज्य सरकार छत्तीसगढ़ मॉडल को खत्म कर नए सिरे से Jharkhand में शराब बिक्री की तैयारी करने में जुटी है। उत्पाद मंत्री जगरनाथ महतो ने इसकी औपचारिक घोषणा करते हुए कहा है कि छत्तीसगढ़ के जिस कंपनी को शराब बिक्री की जिम्मेदारी दी गई थी वो भरोसे पर नहीं उतरी। शर्तों के अनुसार राजस्व देने में कंपनी विफल रही, जिसके कारण सिक्योरिटी मनी को भी सरकार ने जब्त किया है और अब सर्टिफिकेट भी खत्म करने जा रही है। वहीं उत्पाद मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि शराब बिक्री की नई व्यवस्था की तैयारी की जा रही है, जो जल्द लागू होगा। वहीं छब्बीस हजार पारा शिक्षकों को लेकर राज्य में बड़े पैमाने पर शिक्षक की नियुक्ति होनी थी, लेकिन Jharkhand हाईकोर्ट में नियोजन नीति रद्द किए जाने की वजह से सारी नियुक्ति प्रक्रिया लटक गई है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने विधानसभा परिसर में पत्रकारों से बात करते हुए कहा है कि राज्य सरकार शिक्षकों की कमी की वजह से विद्यालय में बाधित हो रहे शिक्षण कार्य को देखते हुए छब्बीस हजार पारा शिक्षकों की नियुक्ति की तैयारी कर रही है, जिन्हें संविदा के आधार पर राज्य के स्कूलों में नियोजित किया जाएगा। इसके लिए शिक्षा विभाग नियमावली तैयार कर रही है। वित्त रहित शिक्षा कर्मियों ने विधानसभा का किया घेराव। वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा के बैनर तले राज्य के शिक्षकों व कर्मचारियों ने Jharkhand विधानसभा के सामने बुधवार को महाधरना दिया। स्कूल कॉलेज के अधिग्रहण या घाटा अनुदान देने की मांग को लेकर यह घेराव किया गया। धरना में संस्कृत स्कूलों के शिक्षक पीला वस्त्र पहने थे, वहीं मदरसा शिक्षक सिर पर टोपी पहने हुए थे। धरना स्थल से ही मुख्यमंत्री को अधिग्रहण की मांग को लेकर ज्ञापन दिया गया। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में दोपहर तीन बजे तक ही रहेंगे शिक्षक। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में शिक्षक छुट्टी होने के बाद चार बजे तक नहीं रुकेंगे, वह पहले की तरह छुट्टी होने के साथ ही तीन बजे घर जा सकेंगे। अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ के प्रतिनिधिमंडल के साथ वार्ता के बाद शिक्षा सचिव के रवि कुमार ने इस पर अपनी सहमति दे दी है। अगले एक से दो दिन में इसका आदेश भी जारी कर दिया जाएगा। संघ के प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र चौबे के नेतृत्व में स्कूल टाइमिंग, अवकाश स्वीकृति प्रक्रिया और लिपिक कार्य के कारण वेतन बंद करने व छुट्टियाँ रद्द करने को लेकर शिक्षा सचिव के रवि कुमार से प्रतिनिधिमंडल ने मुलाकात की। संघ के मुख्य प्रवक्ता नसीम अहमद ने बताया कि शिक्षा सचिव ने कहा है कि शिक्षकों की अवकाश स्वीकृति में जो कुछ भ्रांतियाँ उत्पन्न हुई है उसे दूर करने के लिए एक संशोधन पत्र जल्द ही निर्गत कर दिया जाएगा।
जनवरी से लागू होगा पचहत्तर प्रतिशत युवाओं को नौकरी का नियम। Jharkhand में निजी कंपनियों में पचहत्तर फीसदी स्थानीय युवाओं को रोजगार देने का नियम जनवरी 2023 में लागू हो जाएगा। प्रदेश के श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र के तीसरे दिन विधायक प्रदीप यादव और विधायक सुदिव्य कुमार के सवालों के जवाब में बुधवार को यह जानकारी दी। इस योजना के लागू होने में देरी के लिए प्रदीप यादव और सुदिव्य कुमार दोनों ने Hemant सरकार पर खूब खींचातानी की। बता दें, दोनों विधायकों ने वर्ष 2021 में विधानसभा से पारित इस कानून को स्थानीय बेरोजगार युवाओं के लिए वरदान करार दिया है। देवघर एयरपोर्ट के आसपास सुरक्षा को लेकर प्रशासन सख्त। देवघर एयरपोर्ट से यात्रा करने वाले यात्रियों की सुरक्षा सर्वोपरि है। सुरक्षा को लेकर सारे मापदंड को सुदृढ़ करे, इसमें कोताही नहीं बरती जाए। एयरपोर्ट परिधि के आसपास जानवरों के अवशेष या मीट मटन फेंकने वालों पर एफआईआर दर्ज करे। यह निर्देश डीसी सह दोनों कमेटी के अध्यक्ष मंजूनाथ भजंत्री ने दिए। डीसी बुधवार को देवघर एयरपोर्ट सभागार में आयोजित एरोड्रम कमेटी एवं एयरफील्ड इन्वायरमेंट मैनेजमेंट कमेटी की बैठक कर रहे थे। Jharkhand में तीन वर्षों में सिर्फ तीन सौ सत्तावन नियुक्तियां। शीतकालीन सत्र के तीसरे दिन नियोजन नीति रद्द होने का मुद्दा Jharkhand विधानसभा में छाया रहा। इस दौरान विपक्ष के नेता सरकार पर वादों के अनुसार Jharkhand के नौजवानों को रोजगार देने में विफल होने का आरोप लगाते रहे। विधानसभा में राज्य सरकार ने भी माना है कि तीन साल में जेएसएससी के द्वारा सिर्फ तीन सौ सत्तावन नियुक्तियां की गई। भाजपा के राजमहल विधायक अनंत कुमार ओझा के अल्पसूचित प्रश्न पर सरकार की ओर से यह जवाब दिया गया। धन्यवाद।